तो नारद जी ने कहा था कि इसीलिए क्योंकि आपने अभी तक जो लिखा उसमें ज्ञान को बहुत ज़्यादा महत्व दिया और ज्ञान सुनने वाले कलयुग में नहीं होंगे।
हम्म।
हाँ। आप किसी को एक ज्ञान की बात बताइए वो चार और बताएगा कि भाई हम तुमसे ज़्यादा ज्ञानी है।
कि छह साल की उम्र में ही आपने कथा जो है सुनाना शुरू कर दिया था, कथावाचिका आप बन गई थी। इतनी यंग एज में क्या आपको समझ आ चुकी थी कि मुझे क्या करना है और कैसे ये सब शुरुआत हुई? थोड़ा अगर आप पुरानी बातों को ताज़ा करें।
जी, मैंने कथा छह साल से नहीं की थी, तब मैंने शुरुआत भजनों से की थी।
हम्म हम्म।
लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे नहीं पता था। ये मुझे ऐसा लगता है मेरी ज़िंदगी कहते हैं ना लिखी हुई आई है, डेस्टिन्ड है।
हम्म।
मुझे अच्छा लगा जब मैंने शुरुआत करी या मतलब कीर्तनों में जाना या आपके जो इन्वायरमेंट हमेशा से घर में स्पिरिचुअल रिलीजियस रहा, भजनों से रहा, हनुमान चालीसा हम रोज करते थे, मुझे भगवान की कहानियाँ बताई जाती थी, तो एक बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा मेरे मन में थी भगवान को लेकर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शायद बस मेरे पेरेंट्स ने उस जिज्ञासा को हमेशा वो आग देते रहे, आंसर करते रहे, सपोर्ट करते रहे, जिसका रिजल्ट है कि आज मैं यहाँ हूँ।
हम्म। हम्म।
तो कथा मैंने शुरू की थी, मैं मुझे लगता है तेरह साल के आसपास की थी तब मैंने पहली कथा करी थी।
हम्म।
उससे पहले मैं भजनों की शुरुआत मैंने की, फिर मैंने थोड़ा अध्ययन किया कथा से पहले, और अठारह साल की थी तब मैंने श्रीमद् भागवत पहली बार करी।
हम्म। अरे वाह, क्या बात है।
जी।
मैं श्रीमद् भगवत गीता जो है रोजाना उसका पाठ करता हूँ, दस श्लोक मैं रोज पढ़ता हूँ, तो सात सौ श्लोक हैं, सत्तर दिन में एक बार हो जाते हैं, तो पांच आवृत्ति मेरी हो चुकी है।
जी।
और मुझे ऐसा लगता है कि जब जब मैं पढ़ने के लिए अगली बार जाता हूँ, मैं छठी आवृत्ति शुरू कर रहा हूँ, तो हर बार मुझे कुछ नया सीखने को मिलता है। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि हमें कुछ ना कुछ नए जो है आर्टिकल्स पढ़ने चाहिए, बहुत कुछ नया है दुनिया में सीखने के लिए, लेकिन मुझे लगता है कि हमें सबसे पहले अपने शास्त्र पढ़ने चाहिए। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि शास्त्र पढ़ना आपकी अगर आप वाणी में बताएं क्यों आवश्यक है आज के युवाओं को भी और हर पीढ़ी के अगर हम लोगों की बात करें।
क्योंकि उसमें सब कुछ है।
हम्म।
और ये मैं आपको एक्सपीरियंस करके बता रही हूँ कि शुरुआत में मेरे भी बहुत क्वेश्चंस होते थे, स्पेशली जब मैंने मोटिवेशनल सेशंस शुरू किए थे तो मैं दूसरे तरह की मोटिवेशनल किताबें हैं वो भी पढ़ती थी, पर उससे पहले क्योंकि मैंने कुछ शास्त्र पढ़ लिए थे तो मुझे ऐसा लगता था कि जो जो किताबें मैं यहाँ पढ़ रही हूँ ये सब कुछ तो लिखा है और और सिंप्लीफाइड वर्जन में लिखा है या और डेप्थ में लिखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस दिन मुझे पता चला कि खजाना तो आपके ही पास है, आप बाहर ढूंढ रहे हैं, लेकिन पूरा खजाना आपके पास पड़ा है।
हम्म। हम्म।
तो पहले अपने शास्त्रों को पढ़िए, फिर डेफिनेटली आप बाकी चीजें पढ़िए और आपको समझ आएगा कि जो आप पढ़ रहे हैं वो पहले ही आपके शास्त्रों में बता दिया गया है। और धर्म, देखिए मुझे ऐसा लगता है कि धर्म पूजा पाठ नहीं है। आपके स्क्रिप्चर्स आपको पूजा पाठ कैसे करना है वो ज्यादातर नहीं बताते, जीवन कैसे जीना है समझाते हैं।
हम्म। राइट।
गीता जी में भी यही बताया गया है कि लाइफ कैसे जीना है, माइंडसेट कैसा होना चाहिए।
राइट।
तो एक्चुअली शास्त्र आपको जीवन जीना सिखाते हैं।
हम्म। आज के जो युवा हैं उनके बारे में थोड़ी मैं बात करता हूँ कि वो आ, सुनना पसंद नहीं करते हैं, वो बोलना पसंद करते हैं, अपनी बात कहते हैं, निकल लेते हैं। तो एक कम्युनिकेशन गैप जो है वो आता चला जाता है। पेरेंट्स को कहते हैं मैं हमेशा पता है, आपको बताने की जरूरत नहीं है। ये जो कम्युनिकेशन गैप आ रहा है इसको आप आप कैसे समझते हैं कि फिल हो सकता है?
ये तो देखिए हमारे शास्त्रों में लिखा गया है कि कलयुग में जैसे आपने बात की श्रीमद् भागवत एक पुराण है और श्रीमद् भगवत गीता हाँ।
भगवत गीता yes yes
तो भागवत में जब भागवत की शुरुआत हुई थी तो जो पूरा टॉपिक आता है कि वेद व्यास जी कह रहे हैं कि मैंने इतने शास्त्र वेद लिख दिए पर शांति नहीं मिल रही है, ऐसा लग रहा है कुछ बच गया है, कलयुग वाले ये सब होने के बाद भी कुछ कर नहीं पाएँगे।
हम्म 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 हाँ।
तो नारद जी ने कहा था कि इसीलिए क्योंकि आपने अभी तक जो लिखा उसमें ज्ञान को बहुत ज़्यादा महत्व दिया और ज्ञान सुनने वाले कलयुग में नहीं होंगे।
हम्म हाँ हाँ
तो ये एक्चुअली एक टॉपिक है, सुनना बंद हो जाएगा कलयुग में कि लोग ज्ञान नहीं लेना चाहते।
हाँ हाँ
आप किसी को एक ज्ञान की बात बताइए, वो चार और बताएगा कि भाई हम तुमसे ज़्यादा ज्ञानी है।
<laughs> हाँ
तो ये खत्म हो रहा है तो ये तो लिखा ही गया है कि ऐसा होगा, पर इसीलिए कोशिश की गई है श्रीमद् भागवत को कहानियों से समझाने की, कि आप उनको कुछ कहानियाँ इंटरेस्टिंग बनाइए।
हम्म हम्म इंटरेस्टिंग बनाने की। हम्म
तो पेरेंट्स से भी यही कोशिश रहती है कि आप बच्चों को, अब वो समय गया कि आप ये बोल सके कि ये नहीं करना और वो मान जाएगा, उसको एक लॉजिकल रीजन चाहिए कि क्यों नहीं करना, मुझे बताओ।
हम्म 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 हम्म
और कई बार वो नहीं होता पेरेंट्स के पास, कि कई पेरेंट्स ही खुद है जिन्होंने शास्त्र नहीं पढ़े हैं।
हम्म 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 हम्म
तो बच्चे जब अपनी जिज्ञासा लेकर भी आते हैं तो आपके पास वो आंसर नहीं है, तो अब बच्चे ने सुनना बंद कर दिया कि मुझे लॉजिकल आंसर तो मिल नहीं रहा, बस मुझे बताया जा रहा है ये नहीं करना, वो नहीं करना, ऐसा नहीं करना, वैसा नहीं करना, तो उसने सुनना बंद कर दिया है।
हम्म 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 हम्म
तो शायद मुझे ऐसा लगता है आज का यूथ जिज्ञासु है, वो जानना चाहता है चीजें, पर उसको मिल नहीं रहा जवाब, तो अब उसने शायद वो दरवाजा बंद कर दिया है।
हम्म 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 हम्म
तो कोशिश करिए रीजनिंग देकर वो दरवाजा जिज्ञासा का फिर खोलिए।
हम्म।